हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ sushma और स्वागत है आपका मेरे चैनल रेसिपीज़ बाय sushma में।
और आज मैं बनाने जा रही हूँ chatpate matar fry। बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए मटर। तो ये मैंने एक बाउल मटर छील के रखे हैं, धनिया पत्ती ली है और आधा नींबू लेना है और ये एक टमाटर काट के रखा है और हरी मिर्च। तो चलिए सबसे पहले कढ़ाई गरम करके और उसमें एक चम्मच तेल डाल लेना है और गरम होने पे ये मैंने जीरा डाल दिए हैं इसमें। और इसके बाद हमें हरी मिर्च डाल लेना है। ये मैंने हरी मिर्च डाल दी इसमें और इसके बाद ये मैंने टमाटर डाल दिए हैं। और यदि आपने मटर पहले डाल दिया टमाटर से तो मटर जो है ना वो सारे उछल उछल के बाहर गिर जाने हैं, इसलिए मैंने पहले टमाटर डाल दिया है और अब इसमें मटर डाल दे रही हूँ। तो अब ये मटर मटर जो है उछलेंगे भी नहीं और आराम से पक भी जाएँगे। तो अब इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से, इस प्रकार से इसे मिक्स कर लेंगे। जब हल्की भूख लगी हो और कुछ चटपटा खाने का मन करे तो इसके लिए बहुत बढ़िया नाश्ता है जो बहुत जल्दी बन जाता है, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो अब इसमें मटर में मैं थोड़ा सा ये टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। ये मैंने नमक डाल दिया और इसमें थोड़ी सी हल्दी मिला देनी है, तो ये मैंने हल्दी डाल दी इसमें। और अब इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस समय गैस की फ्लेम जो है कम ही रखनी है, तेज में जो है मसाला सारा नीचे चिपक जाएगा। तो ये मैंने कम फ्लेम पे ही इसे पका रही हूँ। और अब इसमें मैं थोड़ा सा ये एक चम्मच करीबन शक्कर डाल दी हूँ। शक्कर डालने से मटर का टेस्ट जो है बहुत बढ़िया आता है। कई कभी कभी क्या होता है मटर में मिठास नहीं होती है, तो उसके लिए अगर हम थोड़ी सी शक्कर उसमें डाल देंगे तो वो मटर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो अब इसे करीबन तीन से चार मिनट के लिए या करीबन पाँच मिनट के लिए ढाँक के पकाएँगे। और इसके बाद ये लीजिए मटर जो है पूरे पक चुके हैं। ये देखिए, ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाता है ये नाश्ता। तो हल्की भूख के लिए बहुत बढ़िया नाश्ता है। तो अब इसमें मैंने ये नींबू डाल दिया है जो आधा काट के रखा था, <coughs> माफ़ कीजिएगा। तो ये मैंने नींबू का रस इसमें डाल दिया है। और इसके बाद इसमें हम धनिया पत्ती और मिलाएँगे। बस टोटल रेसिपी इतनी ही है और लेकिन टेस्ट इसका जो है बहुत बढ़िया आता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको बनाने में ये कैसा लगा और टेस्ट में कैसा लगा। तो मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट का, ज़रूर बताइएगा। तो ये लीजिए नाश्ता बनके रेडी है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।